भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह का गाना आरा और खेसारी लाल यादव का गाना आरा में दोबारा फिर अबूना। जी हाँ, इन दोनों गानों का कंपेयर होना लाजमी है। इन दोनों गानों के ऊपर कंपैरिजन ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। पहले तो ये विवाद चला कि ये किसका गाना है, बाद में क्लियर हुआ, वो भी आपको पता चल गया कि ये गाना किसका था। खैर, हम यहाँ ज़ुबान नहीं खोलेंगे, लेकिन आपको बता दें, भले ही खेसारी लाल यादव का गाना पहले आया, उसको व्यूज़ भी अच्छे मिले हैं, लेकिन अब जब आरा वाला सॉन्ग आया है तो बोलती बंद हो गई है अच्छे अच्छों की, क्योंकि ये गाना वाकई में बहुत खूबसूरत है। पहली बार भोजपुरी में विदेशी डांसर आई हैं, किसी पर्टिकुलर गाने में विदेशी डांसर का यूज़ किया गया है। चार विदेशी डांसर हैं, दो रेंज रोवर गाड़ी का यूज़ हुआ है और सुजुकी की 1800 सीसी बाइक का भी यूज़ हुआ है। यानी कि ओवरऑल लेविस पूरी तरह से एक्सपेंसिव गाना है ये, और जो भी ये गाने को देख रहा है वो हर ओवरऑल तरीके से देख रहा है। और आपको बता दें कि ये अगर कंपेयर करने चलते हैं खेसारी और पवन के गाने से, तो आप खेसारी के गाने और पवन के गाने से कंपेयर करेंगे तो बिल्कुल कंपेयर करना गलत बात होगी। जैसा कि हमने वीडियो में ही कहा है शुरू में ही कि हाँ, कंपेयर लोग करेंगे, लेकिन आप अगर दोनों गानों के वीडियोस को देखेंगे तो आप पहला गाना देखने के बाद आप सोचेंगे, यानी कि खेसारी का गाना देखने के बाद आप अगर पवन के गाने को देखेंगे तो आपको यकीन नहीं होगा कि ये गाना इस तरह से शूट किया जा सकता है। खैर, अगर आप पहले पवन का गाना देख रहे हैं और उसके बाद खेसारी का गाना देखेंगे तो आपको निराशा हासिल होगी, क्योंकि खेसारी के गाने में कोई भी ज़्यादा शोर शराबा नहीं है। खेसारी लाल यादव हैं, कुछ उनके साथ काम करने वाले लोग हैं, उनके मैनेजर तक उस गाने में दिख रहे हैं, और फिर दो अभिनेत्रियां हैं, उनके आगे पीछे कुछ डांसर्स हैं, और यहाँ पर खेसारी अपना गाना वाना गा के काम ख़त्म करते हैं। लेकिन अगर आप पवन के गाने को देखेंगे, मानो पवन सिंह एक मैसेज देना चाहते हैं खेसारी लाल यादव को कि ये गाना इस तरह से ही शूट हो सकता है, और इसके अलावा अगर इसे बंद कमरे में या किसी घर में शूट करेंगे तो ये गाना वैसा नहीं है जिसे शूट किया जा सके। तो खैर, आपने अगर इस गाने को देखा है तो आपको किसका गाना पसंद आया है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।